Good morning friends, crack UPSC exam में आप सबका हार्दिक स्वागत है। मित्रों आज हो गई 17 मई और 17 मई 2021 के रिलेटेड जितने भी current affairs के क्वेश्चन बनेंगे वो हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और हाँ मित्रों, हमने ये current affairs के question the Hindu, PIB, Indian Express, Financial Express, Dainik Jagran जैसे इंडिया के लीडिंग न्यूज़पेपर में से लिए, ताकि आपकी हर government exam के लिए महत्वपूर्ण बन सके। साथ ही में मित्रों आपके नॉलेज में इंक्रीमेंट लाने के लिए और देश और दुनिया में रोज बरोज कैसे घटनाएं घटती है इन सब के बारे में जानने के लिए भी ये current affairs के क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और साथ ही में बेल आइकन का बटन जरूर दबा देना ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मित्रों आज के पहले क्वेश्चन से। तो आज का पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर है बी 17 मई। तो 17 मई को वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे मनाया गया। पहली बार मित्रों 1969 में वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे जो है वो मनाया गया था। और 1865 में पेरिस के अंदर टेलीग्राफ कन्वेंशन के थ्रू इसकी आ, मनाने की शुरुआत हुई थी। और उसके बाद 1969 से इसको आ, मनाया जाता है हर साल 17 मई को। और इसे मित्रों world telecommunication and international society day के नाम पर भी जाना जाता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस भारतीय मूल की व्यक्ति को व्हाइट हाउस में मुख्य सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? तो इसका आंसर है सी नीरा टंडन। तो मित्रों हाल ही में नीरा टंडन को व्हाइट हाउस में प्रेसिडेंट जो बाइडन की सलाहकार के रूप में, मुख्य सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। टंडन मित्रों जो नीरा नीरा टंडन है वो वर्तमान में एक प्रगतिशील think tank Centre for American Process Progress इसके अध्यक्ष और सीईओ है। और अब उनको मित्रों अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, उनके सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। और जो बाइडन के बारे में हम बात करें तो मित्रों जो बाइडन अमेरिका के 46वें प्राइम मिनिस्टर, अमेरिका के 46वें प्रेसिडेंट बने हैं। अब अमेरिका के बने हैं तो अमेरिका के बारे में जान लेते हैं मित्रों। अमेरिका की राजधानी क्या है? वॉशिंगटन डीसी। और अमेरिका के प्रेसिडेंट तो यही बन चुके हैं जो बाइडन। और अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट कौन है? कमला हैरिस। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यह मेरे मैप में आप देख सकते हैं अमेरिका। ओके, प्रधानमंत्री ने चक्रवात पर तैयारियों की समीक्षा के लिए उच्च स्तरीय बैठक आयोजित की है। तो इस चक्रवात का नाम क्या है? तो इसका नाम है मित्रों डी तौकते। तो मित्रों हाल ही में आप सबको मालूम होगा कि तौकते नाम का जो चक्रवात है वो हमारे देश पे आने वाला है। ओके, और इसके, इसकी समीक्षा करने के लिए प्रधानमंत्री ने कुछ तरह बैठक जो है वो आयोजित की है और उसमें मित्रों वरिष्ठ अधिकारियों को सुनिश्चित करने के लिए हर संभव प्रयास जो है वो करने का निर्देश दिया है कि आप लोगों की सुरक्षा कीजिए कि जितना हो सके उन लोगों को मित्रों जो हमारे दरिया किनारे वहाँ से उन लोगों को दूर रखे। और इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बताया है कि चक्रवात तौकते पोरबंदर और नलिया के बीच गुजरात तट को छूकर छूने की उम्मीद है और अगर वो छू गया तो मित्रों गुजरात में बहुत बड़ी संभावना जो बहुत बड़ी जो हम कह सकते हैं कि नुकसान हो सकता है। ओके, और तौकते जो नाम है ये किसके द्वारा दिया गया था? तो म्यांमार के द्वारा ये तौकते जो है वो नाम दिया गया था। अब इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में हम बात करें तो उसकी स्थापना कब हुई थी? 1875 को। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और प्रेजेंट टाइम पे इसके चेयरमैन कौन है? तो मृत्युंजय महापात्रा प्रेजेंट टाइम पे इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के हेड है। ओके, और मित्रों हम बात करें तो ये जो तौकते चक्रवात है वो 150 से लेकर 160 की स्पीड से मित्रों ये डिस्टेंस जो है वो कवर कर रहा है, यानी कि 150 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से तूफान आ रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना डेंजरस जो है वो गुजरात में साबित हो सकता है। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट को सरल बनाने के लिए किस नियम में छूट दिया गया है? तो इसका आंसर है ए, गैस सिलेंडर रूल्स 2016। तो मित्रों आप सबको जानते ही होंगे कि गैस में भी ऑक्सीजन जो है वो यूज होता है और ऐसी कई ऐसी इंडस्ट्रीज है कि जिसमें ऑक्सीजन होता है, यूज होता है। और आप सब जानते हैं कि कोरोना की वजह से अभी क्या है कि जितने भी मरीज है उनको ऑक्सीजन की बहुत ही ज़्यादा कमी आने के कारण अब हमारे जो मिनिस्टर साहब है उनके द्वारा मित्रों गैस सिलेंडर रूल्स में छूट दे दी गई है। अब ये है क्या? तो मित्रों भारत सरकार ने पेट्रोलियम और विस्फोट सुरक्षा संगठन के द्वारा ऑक्सीजन सिलेंडर के आयात के लिए एक वैश्विक निर्माताओं विनिर्माताओं के अनुमोदन की मौजूदा प्रक्रिया की समीक्षा की है और उनको मालूम चला है कि जितने भी उद्योगों है उनमें जितने भी हमारे जो हम बात करें तो कितने मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है उनमें मित्रों ऑक्सीजन जो है वो यूज़ होता है और वहाँ के ऑक्सीजन यूज़ होने के कारण हमारे जितने भी कोरोना के मरीज है कि जिनको ऑक्सीजन की कमी आ रही है उनको देने में हमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है। और इसी की वजह से मित्रों अभी क्या है कि गैस सिलेंडर के जो रूल्स है उसमें मित्रों उन्होंने काफ़ी रिलैक्सेशन दे दिया है। ओके, और ये किस अंतर्गत किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत कार्य करता है? तो मित्रों ये ministry of industries and commerce के अंतर्गत कार्य करता है। और प्रेजेंट टाइम पे हमारे ministry of commerce and industries के मंत्री कौन है? तो पीयूष गोयल है। ओके, और हमारे रेल मंत्री भी पीयूष गोयल ही है, वाणिज्य एवं विकास मंत्री भी पीयूष गोयल ही है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
निमिषा 2021 किसके द्वारा शुरू किया गया? तो इसका आंसर है D National Gallery of Modern Art. तो हाल ही में National Gallery of Modern Art के द्वारा एक समर वर्कशॉप जो है वो आयोजित किया गया है और जिसका नाम रखा गया है निमिषा 2021। मित्रों यह एक ऑनलाइन कार्यक्रम है और इसमें एक मित्रों आभासी संग्रहालय जो है वो अंतरिक्ष, आभासी संग्रहालय अंतरिक्ष जो है वो बनाया गया है और इस पे जो कला और जो कलाओं को बनाने और उसे संलग्न करने के लिए एक मंच प्रदान करेगा ये। ओके, अब National Gallery of Modern Art के बारे में हम बात करें तो यह भारत के संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1954 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो राजस्थान के जयपुर में। और प्रेजेंट टाइम पे हमारे संस्कृति मंत्री कौन है? तो प्रहलाद सिंह पटेल प्रेजेंट टाइम पे हमारे संस्कृति मंत्री। और मित्रों मैंने आपको दो दिन पहले के current affairs में भी बताया था कि हमारे प्रहलाद सिंह पटेल ने मंगोलिया के जो संस्कृति मंत्री है उनके साथ बातचीत की ताकि हमारे जितने भी संस्कृति है उनकी आदान प्रदान कर सके और कलाओं में हम विकास भी ला सके, इसीलिए। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में वैश्विक कोवैक्स गठबंधन में पहली बार कौन सा राज्य शामिल हुआ? तो इसका आंसर है बी पंजाब। तो आप सब जानते हैं मित्रों डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोवैक्स नाम का एक जो गठबंधन है वो शुरू किया गया है। जुदी जुदी बहुत सारी कंट्रीज है जो इस कोवैक्स में शामिल हुई है और इसमें मित्रों पहली बार अगर किसी भी देश का कोई राज्य शामिल है तो उसमें ये पहली बार ये घटना बनी कि हमारा पंजाब इस इंटरनेशनल गठबंधन में शामिल हुआ है। ओके, अब ये ऑर्गेनाइज, ये कोवैक्स नाम की जो पहल है वो किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो ये वर्ल्ड बैंक डब्ल्यू एच ओ के द्वारा शुरू की गई थी। ओके, अब डब्ल्यू एच ओ के द्वारा शुरू की गई थी तो डब्ल्यू एच ओ के बारे में जान लेते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या है? World Health Organization. इसकी स्थापना कब हुई थी? तो सेवन्थ ऑफ अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनीवा में। और प्रेजेंट टाइम पे इसके हेड कौन है? तो Tedros Adhanom Ghebreyesus present time पे डब्ल्यू एच ओ के हेड है। अब पंजाब इसमें शामिल हुआ है तो पंजाब के बारे में जान लेते हैं। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? तो कहते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। और पंजाब के राज्यपाल कौन है? तो वीपी सिंह बदनौर पंजाब के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर है। और मित्रों आप मैप में भी देख सकते हैं, ये रहा मैप में पंजाब। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फॉर्च्यून ग्रेट पॉलिटिशियन लिस्ट 2021 में कौन शीर्ष पर रहा? तो इसका आंसर है ए जेसिंडा अर्डन। तो मित्रों न्यूजीलैंड की prime minister Jacinda Ardern Fortune great politician list 2021 में शामिल रहा। मित्रों फॉर्च्यून के द्वारा फॉर्च्यून के द्वारा ये हर साल मित्रों जारी किया जाता है फॉर्च्यून ग्रेट पॉलिटिशियन लिस्ट। और इस बार मित्रों 2021 में जेसिंडा अर्डन इसमें टॉप है, टॉप पर है।
फॉर्च्यून मित्रों एक बिजनेस मैगजीन है और इसकी स्थापना हुई थी 1929 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है। और प्रेजेंट टाइम पे इसके एडिटर कौन है? तो क्लिफ्टन लीफ प्रेजेंट टाइम पे फॉर्च्यून के हेड है। मित्रों कोरोना 2021 में हम बात करें तो 2021 में न्यूजीलैंड में कोरोना को ख़त्म करने में वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है जेसिंडा अर्डर्न, उनका बहुत ही बड़ा योगदान रहा है और इसी की वजह से मित्रों इनको ग्रेट पॉलिटिशियन में टॉप स्थान हासिल हुआ है। अब न्यूजीलैंड के बारे में बात कर लेते हैं मित्रों। न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की करेंसी क्या है? न्यूजीलैंडी डॉलर। और न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर तो यही है मित्रों, जेसिंडा अर्डर्न। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में टाटोलोफस गैलोरम नाम की डायनासोर की प्रजाति कहाँ पाई गई? तो इसका आंसर है बी, मैक्सिको में। तो मित्रों मैक्सिको में हाल ही में एक डायनासोर की प्रजाति पाई गई जिसका नाम है टाटोलोफस गैलोरम। ओके, और ये प्रजाति मित्रों 73 मिलियन ईयर्स पुरानी है ऐसा माना जाता है और इसको टाटोलोफस गैलोरम नाम दिया गया है। ये एक क्रेटेड नाम का डायनासोर है और इसका शरीर मित्रों 1.32 मीटर लंबा है, 1.32 मीटर लंबा होता है इसका शरीर। ओके, अब मैक्सिको में पाया गया है तो मैक्सिको के बारे में जान लेते हैं। मैक्सिको की कैपिटल क्या है? Mexican city. मैक्सिको की करेंसी क्या है? मैक्सिकन पैसो। और मैक्सिको के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? तो Andres Manuel Lopez. Okay, Andres Manuel Lopez कर, करके एक पर्सन है जो मैक्सिको के प्रेसिडेंट है। ओके, और मित्रों आप मैप में भी देख सकते हैं, ये रहा मैक्सिको, एग्जैक्ट यूएस के नीचे ही है। ओके, जब डोनाल्ड ट्रंप मित्रों अमेरिका के प्रेसिडेंट बने थे तब मित्रों अमेरिका और मैक्सिको के बीच काफ़ी बड़ी बबल विवाद सा हो गया था उनको बॉर्डर को लेकर, और अमेरिका ने मैक्सिको के मैक्सिको के साथ जितने भी ट्रेड हो रहे थे उन सबको भी बंद कर दिया था। बट अभी सब ठीक है क्योंकि वहाँ पे प्रेसिडेंट भी बदल चुके हैं अब अमेरिका में, इसीलिए। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में नाबार्ड ने किस राज्य को बारह सौ छत्तीस करोड़ रुपए देने की घोषणा की? तो इसका आंसर है सी, असम। तो मित्रों आप सब जानते हो कि नाबार्ड ने हाल ही में असम में 1236 करोड़ रुपए देने की घोषणा की है। अब ये रुपए दिए क्यों जा रहे हैं? तो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक ने मित्रों कृषि में विकास लाने के लिए ग्रामीण बुनियादी ढांचा विकास में से वो असम को 1236 करोड़ रुपए प्रदान करेगी। ये नाबार्ड के द्वारा तैयार किया गया एक फंड है जिसका नाम है rural infrastructure invest development fund है और 1995 में 1996 में इसे 2000 करोड़ रुपए की कैपिटल के साथ शुरू किया गया था। ओके, और अभी 2020 और 2021 में इनको 30,000 करोड़ रुपीस आवंटित किए गए हैं।
अब नाबार्ड के द्वारा किया गया है तो नाबार्ड के बारे में जान लेते हैं। नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है मित्रों? National Bank for Agriculture and Rural Development. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1982 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और प्रेजेंट टाइम पे इसके चेयरमैन कौन है? तो गोविंदा राजुलू चेंटाला प्रेजेंट टाइम पे इसके चेयरपर्सन है। ओके, नाबार्ड के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा मित्रों मैप में आसाम, आप सब देखते हैं। ओके, और कुछ दिन पहले ही मैंने बताया था कि आसाम में भी मित्रों 6.4 रिक्टर स्केल की तीव्रता वाला भूकंप भी आया था, इसके बारे में भी मैंने आप सबको बताया था। और आसाम के मुख्यमंत्री भी चेंज हो गए, आप सबको मालूम ही होगा कि आसाम के मुख्यमंत्री है वो बदल चुके हैं। आसाम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। और आसाम के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? तो जगदीश मुखी आसाम के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर है। ओके, તેમજ हेमंत बिस्वा जो है वो आसाम, हेमंत बिस्वा शर्मा आसाम के चीफ मिनिस्टर के तौर पे नियुक्त किया गया है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मित्रों आज एक फैक्ट के बारे में हम बात करेंगे, वो फैक्ट है ग्रेविटी। ग्रेविटी असिस्ट के बारे में हम आज जानेंगे। एक्चुअल में ये है क्या? तो जुइस यानी कि Jupiter Ice Moon Explorer of the European Space Agency, उनके बारे में हम बात करें तो यह एक यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा विकसित किया गया एक अंतर्ग्रहीय अंतरिक्ष यान है और यह यान अपने विकास के चरण तक पहुंच चुका है। मिशन के बारे में हम बात करें तो मिशन का मुख्य developer Airbus Defence and Space है। यह अंतरिक्ष यान को जून 2022 में प्रक्षेपित किया जाना है और अक्टूबर 2029 को वो गुरु तक पहुंच जाएगा। ओके, यह पांच ग्रेविटी असिस्ट के बाद गुरु ग्रह तक पहुंच जाएगा। ग्रेविटी असिस्ट एक प्रकार का अंतरिक्ष यान की गति को बढ़ाने के लिए और अपने रास्ते को बदलने के लिए अन्य ग्रह या खगोलीय वस्तु के गुरुत्वाकर्षण का उपयोग करेगा। यह एक ऐसा चीज है कि जो हमारे जितने हमारे जो हम बात करें तो जो हम भेजने वाले जो ग्रह उपग्रह जो है उनको बचाने और उनके खर्चे को कम करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। ओके, तो कुछ भी नहीं है, एक ग्रेविटी असिस्ट है कि जो हम हम ऊपर जितने भी रॉकेट या कुछ भेजते हैं तो उनको आगे भेजने में ये मदद करती है। ओके, ये वहाँ पे ऊपर जाके आगे फोर्स करने में आगे मदद करती है, बस यही है, को और कुछ नहीं है। Okay, thank you so much मित्रों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और साथ ही में मित्रों बेल आइकन का बटन जरूर दबा देना ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
और हाँ मित्रों, हमने अभी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की एक सीरीज शुरू की है। तो अगर आप, आपने इस वीडियो को, आपने अगर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पहले वीडियो को नहीं देखा तो हमारे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से देख सकते हैं। ओके, और साथ ही में मित्रों, हम अभी आ, कुछ दिनों के बाद भारत के इतिहास के एक वन लाइनर क्वेश्चन सीरीज जो है वो हम शुरू करने वाले हैं। हम ये वन लाइनर क्वेश्चन सीरीज मित्रों एनसीईआरटी के जो स्टैंडर्ड सिक्स से लेकर स्टैंडर्ड ट्वेल्व तक की जो इंडियन हिस्ट्री की जो बुक्स है उनमें से हम लेकर आने वाले हैं, ताकि आपकी हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सके। Okay guys, thank you so much.